आज के समय में अगर देखा जाए तो देश भर में करोडों लोग अपने दिन की शुरुवात गर्मा गरम चाय या फिर कोफी की चुस्कियों के साथ करते हैं अगर बात कॉफी की की चाये तो कॉफी पीने से इस्ट्रेस दूर होता है और एनरजी मिलती है साथ ही इसके लाबहों में से कुछ लाब वेट लूज एनरजी लेवल को बढ़ाना डाइबिटीज कम होती है और लीवर की सुरक्षा भी करती है यही नहीं यह हमारे इम्यून स सिटा में सुधार करता है और कुछ परकार के कैंसर को रोकने में मदद भी करता है इसके लाबह यह हमें हाट डिजीज से बचाता है यानि अब ऐसे में यह कहना गलत नहीं होगा कि यह स्वाद में जितनी अच्छी लगती है उतनी ही यह हमारी हेल्थ के लिए भी फाइदे को कम कर सकती है हाला कि सौधगरता कहते हैं कि अभी इस बात के कोई ठोश शबूत नहीं है जिसके बल पर यह कहा जा सके कि कौफी पीने से एक खत्रा कम हो सकता है इसके लाबह आपको यह भी बता दें कि इंपेरियल कॉलेज लंडन के सौधगरताव का कहना है कि अगर महिल के खत्रे को 50% से भी अधिक घटा देता है इसके साथ ही कौफी पीने से हेप्टो सेलूलर कार्शी नोमा की आसंग का भी काम रहती है यह आमतोर पर होने वाला लीवर कैंसर है इसी के साथ ही आपको बता दें चलें कि नेचर नियोरो साइंस नामप पत्रिका में परकासित एक रिपोर्ट के अनुशार कौफी के सेवन से दिमागी छमता भी बढ़ जाती है साथ ही आपकी याददास्त बढ़ाने में भी सहायक है दिमाग पर कौफी का असर पीने के 24 घंटे तक रहता है नैशनल इंस्टिट्यूट ऑफ हेल्थ द्वारा किये गए सौधिक पर्द अधिक अनुशार जो लोग रेगुलर घटार जाल कौश्य तक पते ने की कौफी का ज्यादा सेवन करते हैं वह अन्य लोगों की दुल नमेंक्स अधिक काफियाisin कर खोस रहतने में आपको बहुत जाला मदद करता है क्योरेन हेल डेक्सी रिजवान खान की रिपोर्ट